नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और मैं हूं आपके साथ मनीष कुमार सैनी। केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार ने गुरुवार को लोकसभा में वक्फ संशोधन विधेयक 2024 पेश कर दिया है, जहां विपक्ष इस बिल को मुस्लिम विरोधी बता रहा है, सत्ता पक्ष के नेता इस बिल को जरूरी बता इसका समर्थन कर रहे हैं। इस बीच शिवसेना सांसद और सीएम के eknath shinde के बेटे श्रीकांत शिंदे ने समर्थन में बताया कि इस बिल को लाने की जरूरत क्यों पड़ी। श्रीकांत शिंदे ने कहा कि इस बिल को लाने की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि वक्फ की जमीन को लेकर पूरे देश में पिचासी हजार मुकदमे चल रहे हैं। उन्होंने कहा कि एक सौ पैंसठ से ज्यादा केस हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में चल रहे हैं। सदन में श्रीकांत शिंदे ने कहा कि विपक्ष को वक्फ की जमीन पर स्कूल, कॉलेज और अस्पताल नहीं चाहिए, बल्कि ये लोग वोट बैंक खुश करने के लिए, एक समाज को खुश करने के लिए इस बिल का विरोध कर रहे हैं। उन्होंने आगे कहा कि मैं इस बिल का स्वागत करता हूं, साथ ही जो लोग इसका विरोध कर रहे हैं मैं उनसे भी कहूंगा कि वो भी इस बिल का समर्थन करें। वहीं कांग्रेस ने इस बिल को संविधान पर हमला बताया। कांग्रेस सांसद ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश से अयोध्या में मंदिर बोर्ड का गठन किया गया, क्या कोई गैर हिंदू इसका सदस्य हो सकता है? फिर वक्फ परिषद में गैर मुस्लिम सदस्य की बात क्यों की जा रही है? केसी वे-, केसी वेणुगोपाल ने दावा किया है कि विधेयक आस्था और धर्म के अधिकार पर हमला है। उन्होंने कहा कि अभी आप मुस्लिम पर हमला कर रहे हैं, फिर ईसाई पर करेंगे और उसके बाद जैन पर करेंगे। और देखा जा रहा है जिस तरह से wakfboard का मामला और संशोधन की जो बात निकल कर आ रही है वो कहीं ना कहीं केंद्र सरकार को घेरती हुई नजर आ रही है। और ऐसे में देखा जा रहा है केंद्र सरकार के सहयोगी दल और यहां तक कि केंद्र सरकार के सांसद भी सरकार को इस मामले को लेकर घेरते हुए नजर आ रहे हैं। और देखा जा रहा है जिस तरह से उत्तर प्रदेश और बिहार में चुनाव का माहौल बनता हुआ नजर आ रहा है, तो चुनाव में भी कहीं ना कहीं ये मुद्दा अहम हो सकता है और इस मुद्दे पर भारतीय जनता पार्टी घिरती हुई नजर आ सकती है। अब देखना ये होगा कि संशोधन का मामला आखिर कब तलक यहाँ पर चलता है। और ऐसे में देखा जा रहा है जिस तरह से, अ, wakfboard में संशोधन को लेकर तमाम विपक्षी पार्टियां मुस्लिमों पर इसको प्रहार बताते हुए कहीं ना कहीं केंद्र सरकार को घेरती हुई नजर आ रही हैं। तो आने वाले समय में क्या मुस्लिम समुदाय विपक्ष के पाले में जाता हुआ नजर आएगा? क्योंकि बिहार और उत्तर प्रदेश में जो उपचुनाव हो- और विधानसभा चुनाव होने हैं उसमें कहीं ना कहीं मुस्लिमों का वोट भारतीय जनता पार्टी के पाले से छिटकता हुआ दिखाई दे रहा है। देश और दुनिया से जुड़ी तमाम जानकारी के लिए आप देखते रहिए SPN9news।